Hello friends, welcome to my kitchen. तो आज हम बनाएँगे गुड़ वाला आम का खट्टा मीठा अचार, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये सालों साल चलता है, ख़राब भी नहीं होता है। बच्चों को तो इसका खट्टा मीठा टेस्ट बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो आप एक बार इस खट्टे मीठे आम के अचार को ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो आइए इस टेस्टी से चटपटे अचार को बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हमने आम लिया है। देखिए, आम को पहले अच्छे से धुल लेना है, उसका पानी सुखा लेना है, उसके बाद इस तरह से पीसेस में कट कर लेना है। तो यहाँ पर हमने ऐसे इसे कट कर लिया है। आप अपने पसंद से छोटे बड़े पीसेस कर सकते हो। तो अब हम इसमें डालेंगे नमक और हल्दी। तो सबसे पहले इसमें हम नमक डाल देंगे। तो आप जितना बना रहे हो उस हिसाब से कम ज़्यादा नमक इसमें ऐड कर दीजिएगा। और इसके बाद हम इसमें हल्दी डाल देंगे, हल्दी का पाउडर। तो मैं यहाँ पर हल्दी मतलब अभी डाल दे रही हूँ, बाद में नहीं डालूँगी। आप चाहो तो थोड़ी सी हल्दी अभी और थोड़ी सी हल्दी बाद में भी ऐड कर सकते हो मसाला ऐड करते समय। तो यहाँ पर हमने इसमें जो है कि हल्दी ऐड कर दिया है। अब इसे अच्छे से मिलाएँगे। तो यहाँ पर आप चम्मच से मिला सकते हो या फिर हाथ से भी मिला सकते हो, लेकिन हाथ गीला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सूखे हाथ से मिलाना है। अगर हाथ गीला रहेगा तो अचार जल्दी से ख़राब होने का डर रहता है, मतलब जल्दी ख़राब हो जाता है। यहाँ पर हमने अच्छे से हल्दी नमक लगा दिया, अब इसे ढक देंगे और इस तरह से हम इसे दो से ढाई घंटे के लिए छोड़ देंगे। और यहाँ पर मैं आपको याद दिला दूँ, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो सबसे पहले आप लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप वीडियो देखने के बाद लाइक करना भूल जाते हो। और अब इसे ऐसे ही छोड़ देंगे, फिर इसे दो घंटे बाद चेक करेंगे। तो यहाँ पर दो घंटे हो गए हैं, इसका ढक्कन हटाएँगे। और ये देखिए, इसमें हमने जो नमक डाला था इसकी वजह से आम ने पानी रिलीज़ कर दिया है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसे हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। और यहाँ पर आप चाहो तो इसे किसी भी कपड़े पर धूप में फैला सकते हो। अगर अच्छी धूप है तो दो से तीन घंटे के लिए आप इसे सुखा लीजिए, नहीं तो आप पंखे की हवा में भी इसे सुखा सकते हो। और आम का जो है मतलब इस अचार का जो पीस है, एक एक पीस आपको अलग-अलग रखना है। इससे जो है जल्दी से ड्राई हो जाएगा, इसमें बिल्कुल मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। तो मैं आपको दिखा रही हूँ कि किस तरह से इसे फैलाना है। ये देखिए, मैं यहाँ पर इसे थाली में इसे सुखाऊंगी। तो इस तरह से आम के एक एक पीसेस को आपको इस तरह से रखना है, बिल्कुल अलग-अलग करके। तो इस तरह से आपको फैला देना है। आप चाहो तो इसे हवा में सुखा सकते हो पंखे की, या फिर आप इसे धूप में, आप बिल्कुल इसे अच्छे से सुखा लेना है, बिल्कुल इसमें मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। तो जब तक ये सूख रहा है तब तक हम मसाला देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या ऐड करना है। तो गैस पर हमने एक कढ़ाई रख दिया है, कढ़ाई गर्म हो गई है, गैस का फ्लेम लो रखा है। एक चम्मच इसमें जीरा, एक ही चम्मच इसमें सौंफ डालेंगे और सात से आठ इसमें हम लौंग डाल देंगे। और अब इसमें हम ऐड करेंगे अजवाइन।
तो आप जितना बना रहे हो उस हिसाब से मतलब आम की क्वांटिटी कितनी है उसी हिसाब से आपको सारे मसाले ले लेना है। और एक ही चम्मच से हमने थोड़ा सा कम इसमें रखा है मेथी और सारे मसाले को भून लेना है। एक मैं इसमें सूखी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ, इसे हल्का सा तीखा फ्लेवर भी आएगा हमारे अचार में। तो खट्टा मीठा तीखा सारे फ्लेवर एक ही आम के अचार में आपको मिलेगा। तो यहाँ पर हमने इसे हल्का सा रोस्ट कर लिया है। ये देखिए, अब इसे एक प्लेट में आपको निकाल लेना है। ज़्यादा इसे नहीं भुना, बस हल्का सा इसका मॉइस्चर ही ख़त्म करना है। अब इसका हम पाउडर बना लेंगे और इसे हम साइड में कर देते हैं और इसी कढ़ाई में हम तेल डाल लेंगे। तो यहाँ पर हमने सरसों का तेल लिया है, क्योंकि अचार जो है सरसों के तेल में ही अच्छा लगता है और बनता भी है सरसों के तेल में ही। तो तेल को हम अच्छे से गर्म हो जाने देंगे, बिल्कुल धुआँ उठना चाहिए इसमें। ये देखिए, तेल यहाँ पर बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया है और इसमें जो है धुआँ निकल रहा है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। और यहाँ पर हमने अचार को भी अच्छे से सुखा लिया है। ये देखिए, इस बिल्कुल ड्राई हो गया है अचार। और अचार के अंदर इस तरह से ये देखिए, पन्नी जैसा एक इसके अंदर गुठली में लगा रहता है। तो इसे आप ज़रूर हटा दें, नहीं तो ये मसाले के साथ गले में जाके फंस सकता है खाते टाइम। तो इसे आप ज़रूर निकाल दीजिए। सारे अचार को इस तरह से आपको क्लीन कर लेना है। ये देखिए, सारे पीस में इस तरह से ये चिपका रहता है, तो इसे हम हटा देंगे। तो इसी तरह से मैं सारे आम को क्लीन कर लेती हूँ, फिर इसे बनाना शुरू करती हूँ। तो यहाँ पर सारे आम को हमने अच्छे से क्लीन कर लिया है और ये देखिए मसाला जो हमने भुना था इसे दरदरा पाउडर बना लिया है। बिल्कुल बारीक नहीं करना, इस तरह से दरदरा ही रखना है। इसमें ऐड करेंगे और इसके बाद इसमें हम डालेंगे कलौंजी, एक चम्मच कलौंजी या मंगरेला भी इसे बोलते हैं, इसको डाल देना है। और अब इसमें हम थोड़ा सा चीनी डालेंगे, एक छोटा चम्मच। चीनी डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहो तो गुड़ की जगह चीनी से भी इसे बना सकते हो। और इसमें हम थोड़ा सा हींग डाल देंगे। और अब इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक यहाँ पर मैं सेंधा नमक यूज कर रही हूँ। आप कोई भी नॉर्मल नमक भी यूज करते हैं जो डेली हम खाने में यूज करते हैं। और अच्छे से मिला देंगे सभी चीज़ों को। तो यहाँ पर हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिला दिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे सरसों का तेल जो हमने गरम किया था, ये बिल्कुल ठंडा हो गया है और इसे भी अच्छे से मिला देंगे। आप चाहो तो यहाँ पर हल्दी ऐड कर सकते हो थोड़ी सी, क्योंकि हमने पहले ही हल्दी ज़्यादा ऐड किया था, इसलिए मैं यहाँ पर हल्दी का यूज नहीं कर रही हूँ। तो यहाँ पर अच्छे से हमने मिला दिया है। सारे मसाले और ऑयल जो है बिल्कुल अच्छे से मिलना चाहिए। और यहाँ पर आपको याद रखना है कि ना ही चम्मच गीला होना चाहिए और ना ही हाथ गीला होना चाहिए। अब इसे हम ढक कर के छोड़ देंगे इस तरह से दो घंटे के लिए। दो घंटे बाद फिर मैं इसे फिर से चेक करूँगी। तो यहाँ पर दो घंटे हो गए हैं, ये देखिए इसका ढक्कन हटा देंगे और फिर से एक बार इसे मिलाएंगे।
इस तरह से आपको मिक्स करना है। और अब इसमें हम गुड़ ऐड करेंगे। आप चाहो तो गुड़ को कद्दूकस कर सकते हो, उससे गुड़ जो है जल्दी से पिघल जाएगा। मैं इस तरह से इसे तोड़ ली रही हूँ और तोड़कर मतलब हाथों से ऐसे मैश करके ऐड कर दूँगी। ये देखिए तो यहाँ पर गुड़ को हमने ऐड कर दिया। अब अच्छे से मिला देंगे गुड़ को। तो इस तरह से गुड़ को हम मिला देंगे। आप चाहो तो हाथ से भी इसे मिला सकते हो, लेकिन आपको यहाँ पर बार बार मैं याद दिला रही हूँ कि हाथ जो है गीला नहीं होना चाहिए। और इसमें मैं कलर के लिए ऐड कर रही हूँ काश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर अच्छा आता है। आप चाहो तो इसे ऐसे ही बना सकते हो, सिर्फ कलर के लिए हमने इसे ऐड किया है। तो यहाँ पर हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिला दिया है। अब इसे हम फिर से ढककर छोड़ देंगे पाँच से छः घंटे के लिए, या फिर आप चाहो तो रात भर भी इसे ऐसे ही छोड़ सकते हो। मैं पाँच से छः घंटे के बाद इसे फिर से चेक करूँगी। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने इसे रात भर के लिए छोड़ दिया था और ये देखिए बिल्कुल अच्छे से गुड़ जो है वो पिघल गया है। इस तरह से आप देख सकते हैं। अब इसे हम फिर से अच्छे से एक बार मिला देंगे ताकि सारी चीज़ें जो हैं बहुत ही अच्छे से मिल जाएं। तो सारी चीज़ें जो हैं बहुत ही अच्छे से मिल गई हैं, ये देखिए। और अब आपको इसे किसी भी डब्बे में भर कर रख देना है। मैं इसे प्लास्टिक के डब्बे ही में ही भर कर रख देती हूँ तो ये ख़राब नहीं होता है। बहुत ही अच्छा ये अचार बनता है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। मैं आपको इसे प्लेट में निकाल कर दिखाती हूँ। तो इसे स्टोर कैसे करना है मैं वो भी तरीका आपको लास्ट में बताऊँगी। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया हमारा खट्टा मीठा टेस्टी अचार बना हुआ है। और हमारे वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मैं इसी तरह से हर रोज़ नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ। तो हर रोज़ नई नई रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे। और मैं सारे अचार को जो है कि प्लास्टिक के डब्बे में ही भर कर रखती हूँ और ये अचार ख़राब नहीं होता है। तो यहाँ पर हमने एक तवा को अच्छे से गर्म कर ली, इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे और इस तरह से हींग को फैला देंगे। इसमें जो धुआं उठ रहा है इसे इस तरह से डब्बे में ही हम धुआं को ये देखिए करना है। इससे क्या होगा कि डब्बे में बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगती है। आप चाहो तो डब्बे में जो है थोड़ा सा सरसों का तेल डालकर चारों तरफ घुमा लीजिए, उसके बाद इसमें अचार भरिएगा। मैं इस तरह से दोनों तरह से आप भर सकते हैं, मतलब अचार को स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने हींग से इसे अच्छे से सेक लिया है। डब्बे से बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगती है और इस तरह से आप इसे स्टोर कर दीजिए। मैं प्लास्टिक के डब्बे में ही इस अचार को स्टोर करती हूँ और ये ख़राब नहीं होता है। मैं तीखा वाला अचार भी इसी तरह से स्टोर करती हूँ। आप चाहो तो जार में भी इसे स्टोर कर सकते हो।
और अगर आप आम का तीखा वाला अचार बनाना चाहते हैं तो मैंने 10 किलो आम का अचार बनाना बताया है। बहुत ही आसान तरीके से आप बना सकते हो। सारी चीज़ें हमने नाप कर बिल्कुल अच्छे से मेज़रमेंट के साथ आपको बनाना बताया है और उस वीडियो का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर आप आम का 10 किलो के हिसाब से तीखा अचार बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से हमने सारी चीज़ें बनाई हैं और बहुत ही अच्छा अचार बना है और सालों साल ख़राब नहीं तो बहुत ही टेस्टी आप आम का अचार बनाकर तैयार कर सकते हो और अपना कीमती टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।